सी को बी से मिलाने पर अभिलंब सी बी या बी सी है। अब ये अभिलंब क्यों है? क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी सर्कल हो या कोई गोला हो, उसके केंद्र से उसके परिधि पर खींची गई रेखा अभिलंब को व्यक्त करती है, लंब होती है। यानी अगर सी से हम यहाँ से खींचेंगे तो ये भी लंब होगी और ये भी लंब होगी, ये भी लंब है। अतः अभिलंब यानी सी को बी से मिलाने पर ये रेखा अभिलंब होगी, यानी लंबवत होगी, अतः अभिलंब, अभिलंब सी बी होगी। अब हम यही चीज़ जो जो हमने फिगर बताया, हमने लिखा हुआ है, माना एम एम डैश एक अवतल दर्पण है जिसका ध्रुव पी, फोकस एफ तथा वक्रता केंद्र सी है। माना एक प्रकाश की किरण ए बी जो दर्पण पर आपतित होती है, परावर्तन के पश्चात मुख्य फोकस से होकर जाती है, जैसा कि चित्र के सेम टू सेम चित्र में यही दिखाया गया है और चित्र के अनुसार ही ये लिखा गया है। और माना सी को बी से मिलाने पर अभिलंब सी बी प्राप्त होता है। ये अभिलंब क्यों प्राप्त हुआ? मैंने यही बताया कि उसके केंद्र से परिधि से डाली गई जो खींची गई रेखा होती है वो सदैव अभिलंब होती है। अब मानते हैं कि माना आपतन कोण आई है, क्योंकि अभिलंब और आपतित किरण के बीच बना कोण आपतन कोण है, आई है, और मानते हैं कि परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच बना कोण परावर्तन कोण स्मॉल आर है। अब देखिए हम लोग डेरिवेशन करना चालू करते हैं। डेरिवेशन में सेम कोण ए बी सी बराबर कोण सी बी एफ, यानी कोण ए बी सी यानी आई और कोण सी बी एफ कोण आर, ये दोनों कोण बराबर हैं, यानी कोण ए बी सी कोण आई और कोण सी बी एफ इक्वल दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। ये बराबर क्यों हैं? क्योंकि परावर्तन का नियम है। हमने कल पढ़ा है कि परावर्तन के नियमानुसार आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों बराबर होते हैं, अतः कोण बी ए बी सी बराबर कोण सी बी एफ। अब देखिए इस, इसको समीकरण।